ताजनगरी में स्मारकों का दीदार करने वाले सैलानियों के लिए पुरातत्व विभाग पूरी तरह से ऑनलाइन टिकट बेचने की शुरुआत करने जा रहा है। शुक्रवार से इसकी शुरुआत मरियम टॉम स्मारक से होने जा रही है।
स्मारकों की नगरी आगरा में अब आने वाले पर्यटक बिना बैंक खाते के ताजमहल समेत किसी भी स्मारक का दीदार नहीं कर पाएँगे। पुरातत्व विभाग शुक्रवार से पूरी तरह ऑनलाइन टिकट बेचने की शुरुआत कर रहा है। आगरा के मरियम टॉम से इसकी शुरुआत हो रही है। ताजमहल समेत तमाम स्मारकों को देखने की हसरत लिए पर्यटकों को अब नई व्यवस्था का सामना करना पड़ेगा। जल्द स्मारकों पर पर्यटक सिर्फ़ ऑनलाइन टिकट ही ले पाएँगे। पुरातत्व विभाग ने शुक्रवार से इसकी शुरुआत कर दी है। वर्तमान में ताजमहल किला, मेहताब बाग, रामबाग, सिकंदरा स्मारकों की नगरी आगरा में अब आने वाले पर्यटक बिना बैंक खाते के ताजमहल समेत किसी भी स्मारक का दीदार नहीं कर पाएँगे। पुरातत्व विभाग आज से पूरी तरह ऑनलाइन टिकट बेचने की शुरुआत कर रहा है। आगरा के मरियम टॉम से इसकी शुरुआत हो रही है।
सिर्फ प्लेटफार्म उसमें बदला जा रहा है। आ, अभी आ, ये एएसआई हेडक्वार्टर ने निर्णय लिया है, जितनी हम लोगों को जानकारी है। अभी ट्रायल हमने शुरू किया है मरियम स्टॉम पे। मरियम स्टॉम पे इसलिए क्योंकि वहाँ का जो एवरेज विजिटर है पचास से साठ की उनकी संख्या होती है और उसमें अगर कोई फॉल्ट है या और कोई दिक्कतें आ रही हैं, तकनीकी दिक्कतें हैं, तो उनको हम दूर कर सकते हैं। फिर उनके बाद बाकी स्मारकों पे वो लगेगा। मैकेनिज्म ऑलमोस्ट यही रहेगा, सिर्फ प्लेटफार्म बदल रहा है। पहले जो प्लेटफार्म था वो केनरा बैंक का और पेयू मनी का ऑनलाइन प्लेटफार्म इस्तेमाल किया जा रहा था। अब जो नया प्लेटफार्म आ रहा है वो एनएसडीएल का प्लेटफार्म होगा। इसमें कुछ और इम्प्रूव्ड व्यवस्थाएँ आएँगी, जैसे अभी वो लागू नहीं है, आने वाले समय में लागू होंगी। जैसे जो एंड्राइड जिनके पास फ़ोन नहीं है, वो भी जो नॉर्मल फ़ोन है वो भी एसएमएस के माध्यम से टिकट को बुक कर पाएँगे। तो वो एक एडिशनल सहूलियत होगी जो पर्यटकों को हम दे पाएँगे, लेकिन अभी उसको लगने में समय लगेगा।
वर्तमान में ताजमहल किला, मेहताब बाग, रामबाग, सिकंदरा, फतेहपुर सीकरी, जोधाबाई का महल समेत कुल आठ स्मारकों पर टिकट से प्रवेश की व्यवस्था है। पुरातत्व अधीक्षक आर के पटेल के अनुसार यह प्लेटफॉर्म पुराने तरीकों की तरह ही काम करेगा। पहले हम केनरा बैंक और पेयू कंपनी के ज़रिए काम कर रहे थे, अब यह सारा काम एनडीआरएफ के ज़रिए होगा। इसमें खास बात बस ये है, अब जो लोग एंड्रॉयड यूज़र नहीं है, वो भी एसएमएस या ओएसडी कोड के ज़रिए भी टिकट बुक करा सकेंगे। टिकट बुकिंग के दौरान नेटवर्क की परेशानी ना हो, इसके लिए भी विचार किया जा रहा है। सी न्यूज़ के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।